आज के वीडियो में Taenia solium का जीवन चक्र समझेंगे, अर्थात life cycle of taenia solium के बारे में जानेंगे, जीवन चक्र समझेंगे। Taenia solium के जीवन चक्र में क्या होता है, यदि कोई इन्फेक्टेड पिग है, यानी Taenia solium से इन्फेक्टेड पिग है और उसके मांस को, ये मांस किसका है, ऐसी सुअर थी जो Taenia solium से इन्फेक्टेड थी, तो ऐसे मांस को, ऐसे मीट को, ये क्या है, मीट है, और कैसा मीट है, तो Taenia solium से, Taenia solium से संक्रमित, संक्रमित का मतलब होता है इन्फेक्टेड मीट है। Taenia solium से इन्फेक्टेड मीट को अगर मनुष्य खाता है, कहने का मतलब है कि किसी सुअर या पिग का जो मांस है ये Taenia solium से इन्फेक्टेड है, तो ऐसे मीट को पॉर्क कहा जाता है। ऐसे मीट को क्या कहते हैं, पॉर्क कहा जाता है, पॉर्क, जो Taenia solium से इन्फेक्टेड होता है। अब इस मांस को इस मनुष्य ने खाया, इस मांस को इस व्यक्ति ने खाया या इस मनुष्य ने खाया, तो इसके जो सिस्ट होते हैं, इसके सिस्ट इसके अंदर होते हैं, वो सिस्ट मुंह के माध्यम से होते हुए इसकी आंतों तक पहुंच जाते हैं। मुंह के माध्यम से होते हुए इसकी आंतों तक पहुंचते हैं, और कहाँ पहुंचेंगे, तो छोटी आंत में पहुंचते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचते हैं। यहीं पर आपको बता दें कि Taenia solium जो होती है, ये Taenia solium का इन्फेक्टिव स्टेज सिस्टीसर्कस होता है। Taenia solium का जो इन्फेक्टिव स्टेज होता है वो सिस्टीसर्कस होता है। सिस्टीसर्कस Taenia solium का इन्फेक्टिव स्टेज होती है। अगर प्रश्न पूछा जाए इन्फेक्टिव स्टेज क्या है, संक्रमित होने वाली अवस्था क्या होती है, तो सिस्टीसर्कस होती है। और जो ह्यूमन होता है, ये जो ह्यूमन है, जो मनुष्य है, ये प्राइमरी होस्ट होता है, प्राइमरी होस्ट होता है, या कह लीजिए कि प्राथमिक पोषद होता है, प्राथमिक पोषद होता है किसका, तो Taenia solium का, क्योंकि ये दो पोषदों में जीवन चक्र पूरा करता है, तो प्राथमिक पोषद या प्राइमरी होस्ट कौन है, मनुष्य होता है। ये सिस्ट मुख से होते हुए आंतों तक, यानी छोटी आंतों तक जाते हैं, तो इसी बीच में इसमें कुछ चेंजेस भी आते हैं। जो ये सिस्ट थे इसके अंदर, इन सिस्टों में क्या होता है कि जब मुंह से चलते हैं तो जाते हुए छोटी आंत तक पहुंचते हैं, तो इसमें बहुत सारे चेंजेस भी आते हैं। और आंत तक, यानी छोटी आंत तक पहुंचते पहुंचते जो इसका ऊपर का भाग होता है मुख का, अगर Taenia solium के ऊपर का मुख का भाग बनाएं तो यहाँ पर जो हुक होते हैं दो लेयर में, वो हुक दिखाई देते हैं और यहाँ पर चूसक दिखाई देते हैं, थोड़ा सा भाग इस तरह से बन जाता है। ये भाग इतना जब बन जाता है तो ये छोटी आंत में पहुंच चुका होता है।
अब इतना भाग ये जो सकर्स होते हैं, चूसक होते हैं, इन्हीं चूसक के माध्यम से ये छोटी आंत की दीवारों में चिपक जाता है। जो छोटी आंत की दीवारें होती हैं उसे में चिपक जाता है और चिपकने के बाद ये अपने शरीर को बड़ा करना शुरू करता है। यानी जब चिपक जाता है तो ये अपने शरीर को बड़ा करने लगता है, बड़ा होने लगता है। जब बड़ा होने लगता है तो देखिए इस तरह से बड़ा होता है। इसमें देखिए अगर इसको अलग बनाया जाए, यहाँ स्पष्ट नहीं दिख रहा है थोड़ा सा, तो इस तरह से हम बनाएंगे इसको स्पष्ट रूप से। इसके मुख को बना रहे हैं, बाकी यहाँ पर भाग बना हुआ है। यहाँ पर दो लेयर्स पर हुक्स पाए जाते हैं, एक लेयर ये होती है, एक लेयर ये होती है। ये हुक होते हैं, ये हुक पाए जाते हैं, दो लेयर में होते हैं और इस हुक वाले भाग को रॉस्टेलम कहा जाता है, रॉस्टेलम कहते हैं हुक वाले भाग को। और इस पूरे भाग को स्कॉलेक्स कहते हैं, स्कॉलेक्स कहा जाता है। स्कॉलेक्स होता है ये पूरा इतना जो मुख वाला भाग होता है, घुंडी नुमा भाग है, इसे स्कॉलेक्स कहा जाता है। और इसी स्कॉलेक्स में चार सकर होते हैं, एक इधर, एक इधर, एक इधर और एक इसी के ठीक पीछे। तो ये चार सकर होते हैं और इन्हीं सकर्स के माध्यम से ये जो चूसक हैं, ये जो सकर हैं, इन्हीं चूसक या सकर्स के माध्यम से ये परपोषी की आंत में चिपकता है या मनुष्य की आंत में चिपक जाता है। तो इसके आगे का देखिए, यहाँ देख लीजिए, बहुत सारे खंड इसमें हो जाते हैं। नेक होती है, नेक है ये तीन भागों में पूरा बटा होता है। ये ये हेड है स्कॉलेक्स, यहाँ पर नेक होती है, नेक मैंने बताया है, और पीछे का भाग स्ट्रोबिला कहलाता है। जो इसका पूरा शरीर वाला ये भाग है ये स्ट्रोबिला कहलाता है, स्ट्रोबिला कहा जाता है इसको। जो स्ट्रोबिला होता है इसमें बहुत सारे खंड होते हैं और मैंने बताया था कि 800 से 1000 तक खंड पाए जाते हैं इसमें। जो आगे के खंड होते हैं यानी नेक के गर्दन, जो इसकी गर्दन होती है, नेक होती है, इसके बाद के जो खंड होते हैं वो इमेच्योर होते हैं और लास्ट वाले जो भाग होते हैं वो मेच्योर्ड होते हैं। यानी नेक के ठीक बाद वाले इमेच्योर होते हैं, फिर मेच्योर होते हैं और सबसे अधिक मेच्योर ये पीछे वाले जो भाग होते हैं ये सबसे अधिक मेच्योर होते हैं। और इन सबसे अधिक मेच्योर को कहा जाता है ग्रेविड, ग्रेविड देहखंड, देह खंड कहते हैं इनको, ग्रेविड देह खंड बोला जाता है जो सबसे लास्ट के भाग होते हैं। और इन्हें अंग्रेजी में प्रोग्लॉटिड्स कहा जाता है, अंग्रेजी में प्रोग्लॉटिड्स कहते हैं, हिंदी में देह खंड कहते हैं। और ये लास्ट वालों को ग्रेविड कहा जाता है जो पूरी तरह से मेच्योर होते हैं, फुल्ली मेच्योर्ड होते हैं। और इनके हर खंड में जननांग पाए जाते हैं, जननांगों का जोड़ा पाया जाता है या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाते हैं। हर एक खंड में जननांग पाए जाते हैं या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स पाए जाते हैं। हर एक खंड में यहाँ जो मेच्योर वाले होते हैं इसमें पाए जाते हैं। अब ये परपोषी की आंत से चिपक करके उससे पोषक पदार्थों को लेता रहता है। अब होता क्या है कि इसके जो लास्ट वाले खंड होते हैं, ग्रेविड के सबसे अधिक जो मेच्योर खंड होते हैं या लास्ट वाले जो खंड होते हैं, ये अंदर से टूटने लगते हैं, क्योंकि इसी में अंडे होते हैं, इसी ग्रेविड खंड में अंडे होते हैं, और ये अंदर से टूट टूट करके आंत से होते हुए बड़ी आंत में पहुंचते हैं और बड़ी आंत के माध्यम से गुदा के माध्यम से बाहर निकाल दिए जाते हैं, फीसेस में निकाल दिए जाते हैं। जो फीसेस होता है इसका, फीसेस में मनुष्य का जो फीसेस होता है इसमें निकाल दिए जाते हैं, यानी इसी के अंदर जो फीसेस है इसी के अंदर इसके टुकड़े गिर जाते हैं, अंडे आ जाते हैं। अब इस मनुष्य के फीसेस को ये पिग खाएगी, जो सुअर है ये पिग है ये खाएगी या उसके आसपास की घास को खाएगी, तो इसमें जो सिस्ट हैं, जो अंडे हैं, ये इसके अंदर चले जाएंगे और यहाँ पर गट्स के अंदर प्रवेश करेंगे, ये इसकी आंतों में धीरे धीरे करके प्रवेश करेंगे, इसके अंदर शरीर के अंदर प्रवेश करेंगे। अब पिग मनुष्य के पीसेस को खाएगी, मैंने बताया, और खाने पर क्या होगा कि इसके अंडे इसके अंदर चले जाएंगे। और जो पिग होती है ये सेकेंडरी होस्ट होती है, द्वितीयक पोषक होती है, क्योंकि जो फीता कृमि है, जो Taenia solium है, इसका जीवन चक्र दो पोषकों में पूरा होता है। तो प्राइमरी होस्ट मैंने बताया मनुष्य होता है, ह्यूमन होता है, और द्वितीयक होस्ट ये सेकेंडरी होस्ट क्या होता है, तो पिग होती है, सेकेंडरी होस्ट पिग होती है। अब इसने खाया, खाने पर क्या होता है कि इसकी अंडे जो होते हैं चले जाते हैं, और ये अंडे जैसे ही पहुंचते हैं तो इसमें अब एक अंडा है वो कोशिका जायगोट बना, जायगोट से विदलन होता है तो कोशिकाओं कोशिकाएं बढ़ती रहती हैं, और कोशिकाएं बढ़ने के साथ साथ में क्या होता है उसमें एक ऐसी संरचना बन जाती है जिसे ऑन्कोस्फीयर कहा जाता है, ऑन्कोस्फीयर कहा जाता है। ऐसी संरचना बनती है जिसे ऑन्कोस्फीयर कहते हैं। और ये जो ऑन्कोस्फीयर होते हैं ये एक तरीके के सिस्ट ही होते हैं, एक तरह से सिस्ट ही होते हैं। कह लीजिए इसमें छः हुक होते हैं, छः हुक वाला लार्वा होता है, ये सिक्स हुक वाला लार्वा होता है जिसे हेक्साकैंथ कहा जाता है, हेक्साकैंथ कहते हैं। छः हुक वाले लार्वे को क्या कहते हैं, हेक्साकैंथ कहते हैं। ऐसी स्टेज होती है ये। और आपको बता दें फिर ये जो हेक्साकैंथ है या सिस्टी सर्कस जो होते हैं, ये सिस्टी सर्कस धीरे धीरे पिग के मसल्स में पहुंच जाते हैं। जो सिस्टी सर्कस बने ये सिस्टी सर्कस धीरे धीरे पिग के मसल्स में पहुंच जाते हैं। देखिए यहाँ पर दिखाया गया है, ये सिस्टी सर्कस जो है धीरे धीरे पिग के मसल्स में पहुंच गए हैं। और ये पिग का जो मसल्स है, अब अगर इसको मनुष्य फिर से खाता है तो फिर से इसका पूरा जीवन चक्र इस तरह से चलता रहेगा। यानी संक्रमित पिग का जो मीट है या मांस है, इसको अगर मनुष्य खाएगा तो इस तरह से चलता रहेगा। तो एक तो तरीका हुआ ये कि जिससे मनुष्य इसका लाइफ साइकिल चलता है, और दूसरा एक और तरीका है उसको भी जान लेते हैं। अब देखिए दूसरे तरीके में क्या हुआ, मैंने पूरी प्रोसेस आपको बता दिया है मांस खाने वाली, इसके बाद पिग के अंदर क्या क्या होता है सारा कुछ बता दिया है।
अब दूसरा तरीका क्या है, तो यहाँ से शुरू करते हैं। जब मनुष्य के फीसेस को, जो फीसेस मनुष्य ने निकाला था, इस फीसेस को पिग ने खाया था तो पूरी प्रोसेस हो गई थी। अब देखिए इस फीसेस को अगर पिग ने नहीं खाया, वहाँ पर कोई पेड़ पौधा लगा हुआ है और कोई फल फ्रूट लगा हुआ है, तो इसके जो इसमें जो अंडे थे, लार्वा थे, वो अंडे निकल करके अगर उस पौधे पर चले गए हैं, उस सब्जी पर चले गए हैं, वेजिटेबल्स पर चले गए हैं, अगर उस वेजिटेबल को कोई मनुष्य खाता है तो इसके अंदर वो अंडे प्रवेश कर जाते हैं। अब इसके अंदर वो अंडे प्रवेश करेंगे। अगर इस वेजिटेबल्स को, इस फ्रूट को कोई खाता है जिस पर वो एक पहुँच गए हैं, तो इसके अंदर प्रवेश कर जाएंगे। तो इसके अंदर प्रवेश करने पर अब देखिए वैसे ही ऑन्कोस्फीयर बनेगा, ऑन्कोस्फीयर जो हेक्साकैंथ है वो बनेगा, और इसके बाद इसके शरीर के मसल्स में वो पहुंच जाएंगे और इसके मस्तिष्क में भी पहुंच जाएंगे। यानी अब मनुष्य के मसल्स में पहुंच करके इसके मस्तिष्क तक संक्रमित करेंगे। इस तरह से इसका पूरा संक्रमण चलता रहेगा और इस तरह से मनुष्य में कई सारे डिसीजेस पैदा करता है, कई सारी बीमारियां मनुष्य में पैदा करता है। तो ये फ्रूट्स या वेजिटेबल्स के माध्यम से भी ह्यूमन में पहुंच जाते हैं। तो इसकी पूरी लाइफ साइकिल इस तरह से चलती रहती है। आशा है आप सभी लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thanks for watching my video.